अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मैं अपने कुकिंग के वीडियोस किस तरह से शूट करती हूँ फ्रेंड्स, किस तरह से मैं अपने कुकिंग का जो शूट है ना वो किस तरह से सेटअप करती हूँ इसका सारा, और मैं ट्राइपॉड को किस तरह से सेट करती हूँ, फ़ोन को किस तरह से सेट करती हूँ और इसको किस तरह से रख कर मैं अपने वीडियोस बनाती हूँ ना, वो सारा मैं आपके साथ आज शेयर करूँगी। अगर वीडियो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए, वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह का मेरे पास एक ट्राइपॉड है, तो मैं इसको सबसे पहले देखिए खोल लूँगी यहाँ पर। तो देखिए इसको मैंने अच्छे से खोल लिया है, तो इसको मैं नीचे रख कर बताऊँगी आपको सबसे पहले। तो देखिए मैंने इसको नीचे रख लिया है। तो यहाँ पर से नीचे रखने से ट्राइपॉड मेरा एकदम से ज़्यादा ऊपर तक, गैस के ऊपर तक नहीं आता है, ताकि ये वीडियो शूट हो सके। तो इसके लिए मैं क्या करती हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पर ये ट्राइपॉड को क्या है थोड़ा सा फोल्ड कर लेती हूँ। और यहाँ पर देखिए मैंने टेबल रख लिया है, यहाँ पर देखिए छोटा टेबल है नीचे, फिर उसके ऊपर एक और टेबल रखती हूँ, क्योंकि नीचे वाला जो टेबल है ना उसके ऊपर भी ट्राइपॉड अच्छे से फिट नहीं होगा। तो इसके ऊपर मैं इस तरह का टेबल रख लेती हूँ और ट्राइपॉड को मैं अच्छे से सेट कर लेती हूँ इस तरह से। तो देखिए यहाँ पर ट्राइपॉड को अच्छे से सेट कर कर मैं इसको इस तरह से रख लेती हूँ। और यहाँ पर इसके ऊपर मैंने इसके इसको भी सेट कर लूँगी, ट्राइपॉड को भी सेट कर कर फ़ोन रखती हूँ। तो फ्रेंड्स मेरा फ़ोन है Samsung Galaxy A two three five G का फ़ोन है मेरे पास। तो आपके फ़ोन की क्लैरिटी अच्छी होनी चाहिए फ्रेंड्स यहाँ पर, और आपकी लाइटिंग अच्छी होनी चाहिए, तभी आपका वीडियो अच्छे से ऑडियंस को नज़र आएगा और बहुत अच्छी क्लैरिटी होगी तो ऑडियंस आपके वीडियो पर आएगी। तो देखिए अच्छे से मैंने, आप देख सकते हैं इस तरह से इसको सेट कर लिया है। तो मैं इस, इसको पकाते समय इस तरह से सेट करती हूँ ताकि ये अंदर तक जूम हो जाए, सब जो पकता है ना वो सब अच्छे सा दिखे। तो इस तरह से मैं इसको जूम कर कर बताती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, गैस पर जब मैं एक ही गैस पर जब पकाती हूँ ना, तो देखिए यहाँ पर बाजू मैंने एक चॉपिंग बोर्ड रख लिया है ना, तो उसको भी मैं क्या करती हूँ गैस के बाजू रख लेती हूँ यहाँ पर, उसको चूल्हे के बाजू, कढ़ाई के बाजू रख कर, ताकि जब मैं वीडियो बनाऊँगी ना पकाते समय अच्छा दिखे। तो इस तरह से मैं चॉपिंग बोर्ड रख कर ना, एक मेरे पास फ्लावर पॉट है इस तरह का छोटा, तो मैं उसको रख लेती हूँ, थोड़ा दूर रखती हूँ ताकि ये गर्म ना हो। तो देखिए इस तरह से रख लेती हूँ मैं। और जो कढ़ाई के बाजू आप देख रहे हैं ना, तो उसको यहाँ पर एक और फ्लावर पॉट है मेरे पास, तो उसको मैं कढ़ाई के पीछे रखती हूँ ताकि जब मैं कुकिंग के वीडियोस बनाती हूँ ना तो लुक अच्छा आएगा इससे दिखने में। तो ऑडियंस हमारे वीडियोस पर भी आएगी फ्रेंड्स और देखेगी भी और पूरा वॉच भी करेगी। तो पीछे मैंने टाइल्स के ऊपर इस तरह का पेपर लगा लिया है फ्रेंड्स, ये शीट लगा ली है फ्लावर की, तो देख सकते हैं आप। इससे क्या होगा, हमारा बैकग्राउंड जो है ना वो बहुत अच्छा लगेगा जब हम वीडियोस को शूट करेंगे, तो इतना होना चाहिए हमारे पास। तो देखिए अब मैं क्या करती हूँ, यहाँ पर मैं इस तरह से पकाने के वीडियो शेयर करती हूँ। तो जब मुझे आ, कटिंग करनी होती है या मैरिनेशन करना होता है ना, तब मैं देखिए इस तरह से टेबल को साइड में ले लेती हूँ।
तो साइड में लेकर अब मैं फिर से क्या करती हूँ, यहाँ पर ट्राईपोड को सेट कर लेती हूँ। ट्राईपोड को सेट कर कर अब यहाँ पर देखिए चॉपिंग बोर्ड है, ये कुछ कटिंग करनी होती है या कुछ मैरिनेशन करना होता है चिकन का भी जो भी हम कट करते हैं ना फ्रेंड्स, तो मैं इस तरह से, तो आप मेरे काउंटर पर देख सकते हैं आजू बाजू भी सारी दूसरी चीज़ें हैं। तो देखिए यहाँ पर मेरा काउंटर इस तरह का है फ्रेंड्स, एकदम से वाइट क्रीम कलर का है। तो मैं क्या करती हूँ, इसके ऊपर इस तरह की शीट बिछा लेती हूँ। यहाँ इस तरह का मैट मेरे पास है, तो ये मुझे एटी रुपीज़ में मिला था, मैंने एटी रुपीज़ में लिया था इसको, तो ये रख लेती हूँ मैं यहाँ पर। तो देखिए इस फिर इसके ऊपर मैं इस तरह से फ्लावर्स पॉट रख लेती हूँ और जो चॉपिंग करने होती है वो कर लेती हूँ। जो मैरिनेशन है मैं काउंटर पर इस तरह का रख कर करती हूँ। तो फ्रेंड्स मेरे किचन का टूर पूरा फुल वीडियो अगर आपको देखना है ना तो मेरे चैनल पर है, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया है मैंने, आप देख सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैं फ्लावर्स को नीचे डाल देती हूँ ताकि ये अच्छे से नज़र आए। और बॉल के पीछे देखिए आप देख सकते हैं इस तरह से मैं रख लेती हूँ ताकि अच्छा सा लुक भी आए और अच्छा सा दिखे। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमने ट्राइपॉड ज़रूरी है हमारे वीडियोस के लिए, ट्राइपॉड होना बहुत ज़रूरी है और फ़ोन की क्लियरिटी होना ज़रूरी है और सब में ज़रूरी है हमारे लाइटिंग अच्छी होनी चाहिए। अगर हम किचन में बना रहे हैं ना तो लाइटिंग ज़रूरी है, लाइटिंग अच्छी सी होनी चाहिए। तो इससे हमारे क्या है व्यूज़ भी बढ़ेंगे, ऑडियंस आएगी भी हमारे वीडियोस पर और पूरा वॉच भी करेंगे। तो क्लियरिटी अच्छी होगी तो ज़्यादा वॉच करेंगे। तो देखिए मैं इस तरह से रख कर करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मेरे गैस के ऊपर ना चिमनी है, चिमनी के ऊपर देखिए मैं इस तरह से फोल्डर लगा लिए है और इसके ऊपर बल्ब लगा लिए है। तो एक बड़ा बल्ब लगाया है मैंने और एक छोटा बल्ब लगाया है। तो मैं जब कुकिंग के वीडियो शूट करती हूँ ना तो तभी इसको खोलती हूँ ताकि डायरेक्ट कढ़ाई या पैन के ऊपर या भगोना जो भी हम पकाते हैं ना डायरेक्ट उसके ऊपर रोशनी पड़ती है और अच्छी सी क्लियरिटी नज़र आती है। तो आप देख सकते हैं साइड में भी सामान है, लेकिन ये नज़र नहीं आ आता है मेरे वीडियो में क्योंकि मैं पूरा फोकस अपना जो मैरिनेशन है, जो कटिंग है, मैं उसके ऊपर फ़ोन को पूरा सेट करती हूँ इस तरह से लगाकर। तो देखिए फ्रेंड्स हम जब हमारे फ़ोन की क्लियरिटी अच्छी होगी ना तभी ऑडियंस हमारे वीडियो को वॉच करेगी और सारा देखेगी। तो आप देखिए फ्रेंड्स इस तरह से मैं अपना पूरा कुकिंग का वीडियो शूट करती हूँ फ्रेंड्स। तो आप भी देखिए, अगर कुछ आपको टिप्स मिलता है तो देखिए। तो पहले फ्रेंड्स मेरे पास ना ये फ्लावर पॉट्स थे ना कुछ, मैं ऐसे ही सिंपल बनाती थी। मैंने अभी अभी हाल ही में ये फ्लावर पॉट्स लिए हैं और ये जो मैट बिछा है मैंने तो हाल ही में मैंने लिया है। पहले मैं बिल्कुल सादा था, मेरे पास कुछ भी नहीं था, तो मैं ऐसे ही इसको बनाती थी वीडियोस, तो बहुत ही सिंपल ऐसे ही बनाती थी। अब मैंने ये सारा लेकर मैंने आपके साथ शेयर किया है फ्रेंड्स। तो मैं इस तरीके से अपने किचन में एडजस्ट करके अपने वीडियोस बनाती हूँ। तो फ्रेंड्स आप बताइए मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से subscribe कीजिए।
तो इंशाल्लाह फ्रेंड्स बहुत ही जल्द मैं आसान और मज़ेदार रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तब तक के लिए दुआ में रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।